हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में डोगा सीरीज़ का अगला कॉमिक विशेषांक Shubhasya Sheeghram, जो कि रावण डोगा का अगला भाग है। मुंबई में तेज़ी से बढ़े फाइट क्लब्स, युवाओं में हिंसक खेलों के प्रति जानलेवा पागलपन सवार हो गया। युवाओं के परिजनों ने लॉयन डेन को इसका कसूरवार ठहराकर व्यापक विरोध प्रदर्शन किया। कौशल्या देवी के आग्रह पर लॉयन डेन के गुरु धनिया ने लॉयन डेन को बंद कर दिया। सूरज को धनिया चाचा का ये फैसला नागवार गुजरा। डोगा ने फैसला किया कि धनिया चाचा के इस अपमान का बदला लेगा और खूनी फाइट क्लब्स में चल रहे खूनी खेलों को जड़ से समाप्त करेगा। लेकिन हुआ कुछ और हैरत अंगेज। डोगा फाइट क्लब्स को तो बंद न करवा पाया, अपितु उसके हाथों हुई जन लोकप्रिय स्वामी जगदीश, पगला बाबा, इंस्पेक्टर लखन की हत्याएं। और तब तो हद ही हो गई जब डोगा ने देवी तुल्य कौशल्या माँ का अपहरण कर लिया। इन अक्षम्य कृत्यों के परिणाम स्वरूप मुंबई वासियों ने अपने रक्षक को दे डाली रावण डोगा की उपाधि। यहाँ तक आपने पढ़ा पूर्व कॉमिक्स रावण डोगा में। अब आगे पढ़ें। संजय गुप्ता की पेशकश Shubhasya Sheeghram. ब्लैक टर्मिनेटर नाम तो दमदार है, लेकिन फाइट्स नाम से नहीं जीती जाती लल्लन। असली परीक्षा तो रिंग में होगी। बिल्कुल अपने नाम के अनुरूप है, पर ब्लैक टर्मिनेटर जिसका एक पंच डोगा तक को बेहोशी की दुनिया में पहुंचा दे, वह दमदार तो हो गई बुल फाइटर। डोगा कोई तोप नहीं जिसे कोई मात नहीं दे सकता। जितनी तैयारी करनी हो कर लो ललन, आज शाम की फाइट में काम आएगी। मेरा दावा है ब्लैक टर्मिनेटर के सामने तुम्हारे सारे फाइटर धूल चाटते नजर आएंगे बुल फाइटर। देखेंगे, बिल्कुल देखेंगे। समवेयर इन मुंबई, लल्लन और ठिग्गा जैसे लोग फाइट क्लब्स के आड़ में चढ़ रहे हिंसात्मक खेलों की छोटी मोटी मछलियाँ हैं। चीता से मिली इन्फॉर्मेशन के मुताबिक बुल फाइटर इस गंदे समुद्र का ऑक्टोपस है। वही फाइट्स का रोमांच बढ़ाने के लिए बाहर से भी फाइटर्स बुलवाता है और ख़ुद भी इन फाइट्स में शामिल होता है। उसका कोई एक ठिकाना नहीं है। अगर उसे धर दबोचना है तो उसके किसी फाइट क्लब से ही शुरुआत करनी होगी, और वह फाइट क्लब होगा one on one fight club. आज का मुकाबला है नौ बार वन ऑन वन चैंपियन रह चुके बीट मास्टर और एक नए प्रतिद्वंदी ब्लैक टर्मिनेटर के बीच। मास्टर मास्टर मास्टर, नए प्रतिद्वंदी के एक ही बार में बीट मास्टर का खून छलक गया है। बीट मास्टर रिंग में असहाय सा नजर आ रहा है, पर ब्लैक टर्मिनेटर नहीं जानता कि खून बीट मास्टर के अंदर के बीच को जगा देता है। या उसी फाइट क्लब के दूसरे हिस्से में आज रात का मेन इवेंट होगा रोमांच से भरपूर। यहीं मुझे मिल सकता है बुल फाइटर का कोई क्लू या बोनस के रूप में खुद बुल फाइटर, क्योंकि आज का शो है special special five one one match, जिसमें हमारे पांच दमदार फाइटर से मुकाबला करेगा एक अकेला डोगा। तो दिल थाम कर देखिएगा इस रोमांचक स्पेशल मुकाबले को।
इन्हें मेरे यहाँ होने का पता है मतलब कोई मेरी हर गतिविधि को जानता है, और ऐसा है तो इन्होंने इस बात की पुष्टि कर दी है कि मैं गलत जगह नहीं आया। लेकिन अपने मतलब की चीज़ पाने के लिए थोड़ा इंतज़ार करना होगा। हर फाइट के कुछ नियम होते हैं, उन नियमों के अंदर ही एक लड़ाके को लड़ना होता है। नियम भंग तो हार निश्चित, लेकिन इन फाइट्स का एक ही नियम है, क्रूरता, बर्बरता, खून खराबा और वहशीपन की हद तक अपने प्रतिद्वंदी को पीटना, चाहे प्रतिद्वंदी की जान ही क्यों ना चली जाए, और हर लड़ाके को इस नियम का पालन करना ही पड़ता है। लेकिन नियम सभी के लिए समान होते हैं, प्रतिद्वंदी के लिए भी, और डोगा का, डोगा को ये नियम बहुत पसंद है। बीट मास्टर को मात देकर इस मुकाबले का विजेता और नया वन ऑन वन चैंपियन बनता है black terminator. Five one one, five one one मुकाबले का विजेता है डोगा। लेकिन डोगा, लेकिन तभी डोगा के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई और, और अब मुकाबला होगा डोगा और ब्लैक टर्मिनेटर के बीच। इसे मैं जानता हूँ, ट्रैफिक जैम में हंगामा करने वालों में से एक था ये। इससे उस एक पंच का हिसाब चुकता करना बाकी रह गया था। हम रुक क्यों, हम रुके क्यों हैं राम भैया? अब तो डोगा भी यहाँ है। हमें पुलिस को मैसेज दे देना चाहिए, ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। इस काले धंधे के मुख्य कर्ता धर्ता तो अभी आए ही नहीं लखन, बुल फाइटर और लल्लन। लेकिन भैया खेल और भी खूनी होता जा रहा है। दमदार प्रतिद्वंदी है ये। मेरे इन वारों के बाद किसी आम फाइटर का अपने पैरों पर खड़ा होना असंभव था, लेकिन ये न सिर्फ अपने पैरों पर दोबारा खड़ा हो रहा है, बल्कि जवाबी वार भी कर रहा है। थम! इस पंच का स्वाद मैं पहले भी चख चुका हूँ। बिल्कुल वैसी ही ताकत थी इस पंच में भी। होश संभाले रखना मुश्किल होता जा रहा है, लेकिन इस बार होश नहीं खोना मुझे। इसे और कोई मौका नहीं देना। डोगा ने घूंसों की बारिश कर दी। थम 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 थम। डोगा के घूंसे हथौड़े की तरह बरस रहे थे। फिर ज़्यादा देर नहीं लगी उसे जीत की हुंकार भरने में। डोगा उसे एक घूंसे का बदला ले चुका था, लेकिन क्या सही में? मैं अब और नहीं रुक सकता राम भैया, मैं पुलिस टीम को संकेत दे रहा हूँ। ओ नहीं, ये ये क्या, ये नहीं हो सकता। क्योंकि अपने प्रतिद्वंदी के मास्क के पीछे छिपे चेहरे को देख उसकी रूह तक कांप गई। धनिया चाचा? चाचा को फ़ौरन इलाज की ज़रूरत है। फ्रीज, don't move. चिंग चिंग। ओह, पुलिस किसी भी तरह, पुलिस किसी भी तरह यहाँ से निकलना होगा। डैम it, इन्हें हिंदी फिल्मों की पुलिस की तरह आने को किसने कहा था? डोगा भागने की कोशिश करेगा, सबसे पहले उसे ही पकड़ना होगा। रुक जाओ डोगा, तुम भाग नहीं सकते। नहीं लखन, गोली किसी को भी लग सकती है। बधाई हो, तुम लोगों की हीरोइक एंट्री की वजह से हाथ आया डोगा बचकर निकल गया। बुल फाइटर लल्लन भी नहीं मिले। बुल फाइटर, ब्लैक टर्मिनेटर और लॉयन डेन का गुरु धनिया। तू धनिया को प्रतिद्वंदी बनाकर लाया था, पुलिस को भी तू नहीं बताया होगा। ये सब तेरी चाल थी गद्दार। धनिया का मरना ज़रूरी है, वह हमारे कई अड्डों के बारे में जान गया है। City hospital, he is out of danger now. ऐसा लगता है किसी ने बुरी तरह पीटा है और उनके शरीर में जहर काफ़ी मात्रा में फैला हुआ था। जहर? हाँ, स्टेरॉइड्स के रूप में।
ताकत बढ़ाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाइयाँ दी गई हैं इन्हें। ओह, सभी का शरीर इन ड्रग्स को बर्दाश्त नहीं कर पाता, फिर इन्हें तो शायद ओवरडोज दी गई है। मैं तो हैरान हूँ कि अभी तक ज़िंदा कैसे हैं। मैं उन्हें देख सकता हूँ? श्योर। ये आपने क्या किया चाचा? मुझे पाप का भागी बना दिया आपने। गुरु पर हाथ उठाने के पाप का भागीदार, जिन पर हाथ उठाने से पहले इन हाथों को काट डालना पसंद करता आपका शिष्य, उन्हीं गुरु को इस हालत में पहुंचाने का जिम्मेदार बना दिया। क्यों किया आपने ऐसा? डोगा के होते हुए खुद क्यों चले आए, चले गए उस खूनी खेल को ख़त्म करने? एक बार मुझसे कहा कहा तो होता चाचा, अगर आपको कुछ हो जाता तो कैसे माफ़ कर पाता मैं अपने आप को? नहीं, कुछ नहीं होगा आपको, कुछ नहीं होने देगा सूरज आपको। आपको इस हालत में पहुंचाने के लिए बुल फाइटर भी उतना ही जिम्मेदार है जितना कि मैं। अपने गुरु पर हाथ उठाने के पाप का प्रायश्चित बुल फाइटर को उसके अंजाम तक पहुंचा कर रहेगा। डोगा, आपके शरीर पर जितने जख्म हैं उससे कहीं ज़्यादा जख्म अब डोगा उन बेरहमों के शरीर पर बनाएगा। लावा कौंध रहा था ज्वालामुखी सी उन आंखों में। मुंबई की अंधेरी सड़कों पर निकल पड़ा मुंबई का बाप। बुल फाइटर के बारे में मुझे कल ही घटना में पकड़े गए बुल फाइटर के आदमी बता सकते हैं, जो मुझे मिलेंगे बोरीवली पुलिस थाने में। शू शू शू, कुत्ते शू, वुफ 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 वुफ। Thank you बरकी बारकी। तुमने कसाई को दड़बे से एक एक कर मुर्गों को निकाल कर उन्हें हलाल करते हुए देखा होगा। मैं भी वही करने वाला हूँ। डोगा के कसाई पने से बचना चाहते हो तो मुझे बुल फाइटर का पता बताओ। जुबान जितनी देर तक खामोश रहेगी, गला उतनी देर तक चीखे उगलता रहेगा। कड़ाक। उसकी जुबान खुलवाने की जिम्मेदारी कानून की है डोगा। इंस्पेक्टर लखन। कानून अगर जिम्मेदार होता तो डोगा को यहाँ आना ही न पड़ता। थाड़। कानून अपनी जिम्मेदारी निभाना चाहता है डोगा। इंस्पेक्टर राम। लेकिन कभी कभी कानून अपने ही शिकंजे में फंसा जलबिन मछली की तरह छटपटाता है, क्योंकि उसके हाथ कर्तव्य की बेड़ियों में जकड़े हुए होते हैं। तुम बुल फाइटर के बारे में जानना चाहते हो, मैं तुम्हें उसके बारे में बताता हूँ, आओ मेरे साथ। फाइट क्लब्स की आड़ में चल रहे खूनी खेल का आयोजक बुल फाइटर ही है डोगा, लेकिन इन खूनी खेलों में उसका साथ देते हैं चार सफ़ेद पोस्ट मगरमच्छ, जिन्हें जनता भगवान की तरह पूजती है। लॉयन डेन के गुरु धनिया के साथ मिलकर मैंने उसके किलिंग एम्पायर के साथ ही उन चार मगरमच्छों को ख़त्म करने की कोशिश की थी, मगर असफल रहा। अगर मैं सफल हो जाता तो ब्लैक टर्मिनेटर के रूप में गुरु धनिया मेरे पास इस लड़ाई का अहम और चश्मदीद गवाह होते। मैं सबको रंगे हाथ पकड़ने पकड़ने के चक्कर में चूक गया। अब दिक्कत यह है डोगा कि रास्ते फिर से बंद हो गए, लेकिन उम्मीद की एक किरण अभी भी बची है तुम्हारे रूप में। मैं चाहता हूँ कि तुम उन्हें ख़त्म करो। मैं ही क्यों? क्योंकि मैं कानून के हाथों मजबूर हूँ। मेरे पास उनके खिलाफ सबूत नहीं है। मैं तुम्हें उन सफ़ेद पोशों के नाम बताऊंगा। इस तालाब की पहली मछली है करवट बाबा और स्वामी जगदीश।
तुम जिस चीज़ के बारे में अधिक सोचोगे वही तुम्हारे इर्द गिर्द रहेगी। सुख या दुख चुनना तुम्हें है। मुंबई वासी उसे ईश्वर तुल्य मानते हैं। उसके उपदेशों में उन्हें आनंद की अनुभूति होती है। अपने अंतर्राष्ट्रीय संपर्कों की मदद से वह अमीरों को बुल फाइटर की खूनी फाइट्स में बुलाता है, जहां ये अरबपति उन फाइटर्स पर करोड़ों अरबों का सट्टा लगाते हैं। युवा वर्ग इंटरनेट पर ऐसी उत्तेजक लड़ाइयाँ देखकर रोमांचित होता है और फिर वैसे ही करने की कोशिश करता है। मगर बुल फाइटर की लड़ाइयों की नकल करना आसान नहीं, उसके लिए हिम्मत व हौसला चाहिए, जो इन्हें मिलता है स्वामी जगदीश के अनुयायियों से। तुम्हें आनंद की आवश्यकता है। आनंद मतलब विचार उत्तेजक ड्रग, जिसके खून में घुलते ही इंसान खूंखार हो जाता है। थाड़। स्वामी जगदीश, जाओ आनंद का प्रसाद बांटो। आज तुम लोग प्रसाद बांटोगे नहीं बल्कि लोगे। डोगा का प्रसाद। चिंग चिंग चिंग। अग्नि में सब कुछ स्वाहा हो जाता है। बोल स्वाहा। एक अग्नि अपने कर्मों की भी होती है स्वामी, जिसका ताप वास्तविक अग्नि से भी अधिक भयंकर होता है। तो भ्रम में डोगा, हम यहाँ बैठकर बात करेंगे। मैं तेरे सारे भ्रम दूर करके तेरे उग्र मन को शांत कर दूंगा। उफ, हा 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 हा। मृत्यु के साथ ही जीवन से जुड़े सभी भ्रम दूर हो जाते हैं और मन शांत हो जाता है। तेरा भी हो जाएगा। नीचे गिरने का एक ही अर्थ होगा, मौत। आज से पहले इन सरियों में न जाने कितने ही लोगों का खून चका होगा, पर आज इनकी प्यास बुझेगी नहीं, खत्म हो जाएगी हमेशा के लिए। ओ नहीं, बम के धमाके ने खोल दिया था एक और रास्ता, और डोगा को वहां जो दिखाई दिया उसने डोगा को और भी खूंखार कर दिया। स्वामी जगदीश के अनुयायी ड्रग्स तैयार कर रहे थे। तड़ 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 तड़। डोगा वापस स्वामी जगदीश के सामने पहुंचा। तो तुम जिंदा के बच गए? तुझे मेरी मृत्यु का भ्रम था। मृत्यु के साथ ही जीवन से जुड़े सभी भ्रम दूर हो जाते हैं, तेरे भी हो जाएंगे। Shubhasya Sheeghram. चिंग। आ! स्वामी जगदीश की हत्या की खबर जंगल में आग की तरह फैली थी। डोगा पागल हो गया है, किसी को भी जब चाहे मार डालता है। स्वामी जगदीश को मारकर डोगा ने जघन्य अपराध किया है। फॉलो अप, डोगा ने की स्वामी जगदीश की हत्या। डोगा में रावण का भूत आ गया है, काम भी वैसे ही कर रहा है। डोगा अगला नाम है पगला बाबा का। हैवी डोज दो इन्हें। उसके आश्रम में पागलों के उत्तेजक दवाएं देकर और ज़्यादा हिंसक व क्रूर बनाया जाता है। पागलों को जीने मरने का ना ही डर होता है और न परवाह। पगला बाबा सम्मोहन का ज्ञाता है। उसके इशारे पर पागल कुछ भी कर गुजरने को तैयार हो जाते हैं। आ! वहीं आश्रम में ट्रेन किए जाते हैं ये पागल। थड़ आ! और फिर बुल फाइटर को बेच दिए जाते हैं। बाबा, कुछ लोग एक खतरनाक पागल को लाए, तीन लोगों को लाड़ी से काट चुका है। हमें ऐसे ही खूंखार पागलों की ज़रूरत है। जल्दी। ओम शांति। ये तो चमत्कार है, आप महान है पगला बाबा। कोई भी विक्षिप्त आपकी शरण में आकर सरोवर के जल की भांति निर्मल एवं शांत हो जाता है। चूं डोगा? हाँ, उसे शांत होना भी चाहिए। डोगा, तुमने इसे क्यों मार डाला? तीन लोगों को कुल्हाड़ी से काट देने वाला हत्यारा धरती पर बोझ था वह। पागलपन का ढोंग करके कानून की आंखों में धूल चौंकना आसान है, पर डोगा के आंखें ढोंग प्रूफ है।
डोगा को इलाज की ज़रूरत है। इनमें से अधिकतर पागल नहीं है, किसी न किसी अपराध में लिप्त रह चुके हैं सभी। कानून से बचने के लिए पागल बनकर ढोंग कर रहे हैं। थम! पागल नहीं, दरिंदे हैं ये। इन पर हर समय खून सवार रहता है। जिंदा रहने लायक नहीं है। धड़! क्योंकि ये जिंदा रहे तो दूसरों को जिंदा रहने लायक नहीं छोड़ेंगे। चिंग चिंग! बड़े बड़े क्रोधी पागलों का क्रोध यहाँ आकर शांत हो जाता है। शांत हो जा डोगा। ओ डोगा का पागलपन शांत हो गया था। हिंसकता व दरिंदगी डोगा की व्यवस्था पर अट्टहास कर उठी थी। खूंखार पागल नोच खाना चाहते थे उसके जुनून को। धाड़! उसके उस जुनून को जिसके कारण डोगा डोगा था। डोगा की सांसों के साथ ही उसका जुनून भी शांत पड़ जाना था। जल्दी करो, खत्म कर दो इसे। शुभ कार्य में अब देरी नहीं होनी चाहिए। Shubhasya Sheeghram. और जैसे शांत झील के पानी में किसी ने पत्थर उछाल दिया, सुप्त पड़े ज्वालामुखी को जगा दिया हो। तड़ाक! बारूद पुत्र डोगा को जलती तीली दिखा दियो। बूम! अब तो बस उसे फटना था, चिंग चिंग धमाकों के साथ। Shubhasya Sheeghram, तबाही के साथ, मौत के साथ। मुंबई थर्रा गई थी पगला बाबा की मौत पर। डोगा को इलाज की ज़रूरत है, उसे पागल कुत्ते की मौत मारो। मुंबई पुलिस हाय हाय। मुंबई की सड़कों पर हलचल मच रही थी। उस रात इंस्पेक्टर राम ने डोगा को बताया एक और नाम। अगला नाम हमारे मुख्यमंत्री सूर्यकांत कुंदरे का है डोगा। बुल फाइटर की फाइट से होने वाली कमाई का बड़ा हिस्सा सीएम को जाता है। उसकी एवज में बुल फाइटर के फाइट क्लब्स को एनओसी दिलवाना सीएम का काम है। चुनाव और पार्टी के खर्च के लिए भारी फंड सीएम को इन्हीं लड़ाइयों से ही मिलता है। इस मामले में खुलकर कुछ भी न कर पाने की कानून की लाचारी का कारण कुंदरे ही है। पर मैं सीएम को नहीं मार सकता। मैं जानता हूँ कि तुम अपराध देखकर ही मुजरिम को सज़ा देते हो, लेकिन तुम उसका गुनाह सुनोगे तो तुम्हारे पाँव के नीचे से ज़मीन सरक जाएगी। उसकी माँ जी ने उसने माँ जी की हत्या की सुपारी दी है। कौशल्या माँ जी? कल शाम एक चुनावी सभा में कौशल्या देवी को पार्टी अध्यक्ष का अपना रुतबा सौंपने के साथ ही अपना नाम इस चुनाव से वापस लेने वाला है। मगर वास्तव में ये सब नाटक है। उसी चुनावी सभा में एक गोली चलेगी जो माजी की जान ले लेगी। तब मजबूरी वश कुंदरे को ही फिर से पार्टी अध्यक्ष बने रहना होगा। सिंपैथी वोट्स कुंदरे की जीत पक्की कर देंगे। मगर ये तो टॉप सीक्रेट होना चाहिए। तुम इतना कुछ कैसे जानते हो? क्योंकि सीएम ने जिसे माजी को मारने का नाम दिया है वो मैं ही हूँ। क्या? हाँ डोगा, ये सच है। उसने ये काम मुझे इसलिए सौंपा क्योंकि मैं मुंबई पुलिस का सबसे उम्दा किलर हूँ और सरकारी नौकर। अब सरकार कुंदरे की है तो नौकर भी मैं उसका ही हुआ ना। डोगा, अब अगर मैंने माजी को नहीं मारा तो वो खुद माजी और लखन दोनों को वहीं पर मार देगा। मैं चाहता हूँ कि तुम किसी भी तरह माजी को वहाँ से निकाल दो। तुम्हारे सामने उसका गुनाह मैं उसकी सभा में ही साबित कर दूंगा। अगली शाम, डोगा, तुम यहाँ से सीएम को देख रहे हो। माजी, गुरु, धनिया आदि भी वहाँ बैठे हैं। मैं यहाँ से सीएम को कॉल करूँगा। सीएम सूर्यकांत कुंदरे ने फ़ोन रिसीव किया। तुम कहाँ हो इंस्पेक्टर राम? क्या तुम तैयार हो? हाँ मैं तैयार हूँ। याद रहे, निशाना चूकना नहीं चाहिए। कौशल्या माजी जिंदा नहीं बचनी चाहिए। निशाना नहीं चूकेगा। मैं स्टेज पर पहुँच रहा हूँ।
यहीं कहीं सीएम का शूटर भी कौशल्या माजी को अपने निशाने पर लिए होगा। तुम जल्दी करो डोगा, माँ और लखन की ज़िंदगी खतरे में है। बोरीवली की शान लॉयन के डेन के पंच पुरुष मिस्टर धनिया कौशल्या देवी को फूल माला पहनाकर उनका स्वागत करेंगे। फूल माला बचा कर रखो, तुम्हारे नेता को श्रद्धांजलि देने के काम आएगी। वर्तमान, मैं आपको इसलिए हार लाया, बस एक गुनाह हो गया, लखन को अनजाने में मेरे हाथों से गोली लग गई। मुझे मेरे कर्मों के कारण रावण कहा जा रहा है, लेकिन मुझे परवाह नहीं माँ जी, क्योंकि मेरे कर्म जो मेरा गुनाह बन जाते हैं, मेरे वही कर्म मेरी बेगुनाही का सबूत भी हैं। मैं तेरी उस बकवास को नहीं मानती। ये कहानी तू मुझे इसलिए सुना रहा है क्योंकि तू जानता है कि यदि मैं तुझे निर्दोष करार दे दूंगी तो वाकई मुंबई वासी मान लेंगे कि डोगा निर्दोष है। तू सचमुच रावण ही है। तूने मेरे एक बेटे लखन को मार डाला, मगर याद रख, मेरा दूसरा बेटा राम अभी आएगा। राम के ही हाथों होगा रावण का वध। जो सच्चाई थी मैंने आपको बता दी, आप माने ना माने इससे डोगा को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डोगा को इत्मीनान है कि उसने आप जैसी देवी माँ की जान बचा ली। मेरी जान की फिक्र मत कर, खोल मुझे और जाने दे, मेरा कोई दुश्मन नहीं है। चिंग चिंग आ माँ जी, चिंग चिंग चिंग। ओह, तुमने कौशल्या माँ जी को मार डाला। रजनी ठीक ही कह रही है दुनिया, तुम्हें रावण। हटो, इनका हत्यारा भी ज़्यादा दूर नहीं गया होगा। उफ, तुम अपने गुनाहों से बच नहीं पाओगे डोगा। स्वामी जगदीश, पगला बाबा और सीएम के बाद अब कौशल्या देवी की हत्या से पूरी मुंबई जैसे दहल गई थी। दो दिन बाद दशहरा, रावण के साथ ही जलाएंगे रावण डोगा का पुतला। रजनी फॉलोअप अखबार के एडिटर कम रिपोर्टर है। रजनी के बारे में जानने के लिए पढ़ें टाइम ओवर। डोगा इंस्पेक्टर राम के साथ था। तुम्हारे हाथ पर गोली चलाते हुए लखन गलती से मेरी गोली का शिकार हो गया राम, और गटर में माजी को किसी ने गोली मार दी, मैं उन्हें बचा नहीं पाया। ये ज़रूर बुल फाइटर का काम है डोगा, माजी की मौत से उसी को फ़ायदा हो सकता है। मैं जल्द से जल्द बुल फाइटर का अंत चाहता हूँ। अब वह अकेला बचा है, उसे घेरने का यही समय है। उसके काम करने का तरीका भी अनोखा है डोगा, वह किसी एक जगह फाइट को रिपीट नहीं करता। कुछ ही मिनटों में किसी भी जगह को फाइट मेन्यू फाइट वेन्यू का रूप दे दिया जाता है और रिंग तैयार कर लिया जाता है। देखते ही देखते उसमें सट्टा लगाने वाले अमीरों की भीड़ जुटनी शुरू हो जाती है और खूनी फाइट शुरू हो जाती है। इस बार वेन्यू है एक बड़ा शिव सम्राट। थाड़ खुला चैलेंज है। जुनूनी का एक मुक्का खाकर अगर कोई रिंग में खड़ा रह जाए तो उसे मिलेंगे एक लाख डॉलर। थम। ओपन चैलेंज है एक लाख डॉलर के लिए। भीड़ में से कोई भी ले सकता है ये चैलेंज। एक पंच एक लाख डॉलर। बुल फाइटर जुनूनी के आगे तो कोई भी नहीं टिक पा रहा। सारा सट्टा जुनून जुनूनी की जीत पर लग रहा है। पैसा आ रहा है, पैसा आ कम रहा है, जा ज़्यादा रहा है। चैलेंज मैं खुद लूँगा। थड़ मिल गया शेर को सवा शेर। घायल शेर और भी पागल हो उठा है। थड़ लेकिन सवा शेर को हार कबूल नहीं। अब सवा शेर का मुकाबला कौन करेगा? मैं। डोगा?
डोगा आ गया है, निकल लो। अब यहाँ किसी भी समय फसाद खड़ा हो सकता है। तुझे बारूदी पंच की ताकत दिखाता हूँ बुल फाइटर। डोगा का एक ही पंच काफ़ी था बुल फाइटर की ई लीला समाप्त करने के लिए। बुल फाइटर की मौत मुबारक हो डोगा, सभी हत्यारों का अंत हो गया। मैं तुम्हें विजयी घोषित करूँगा। अभी नहीं इंस्पेक्टर राम, बुल फाइटर अभी मरा नहीं है। क्या मतलब? मतलब ये असली बुल फाइटर नहीं था। यह असली बुल फाइटर नहीं है तो कौन है असली बुल फाइटर और कहाँ है? है तो वो यहीं, इसी शिप पर। तो हमें उसे ख़त्म कर देना चाहिए। बताओ कहाँ है वह? यहीं है मेरे सामने। लो, इसे पहन लो और वर्दी उतार कर अपने असली रूप में आ जाओ इंस्पेक्टर रामानुज और बुल फाइटर। ओह, तो तुम आखिर समझ ही गए। हाँ, चाल तो तुमने सटीक चली थी रामानुज, और तुम्हारी चाल में फंसकर तुम्हारे मंसूबों को मैंने अंजाम तक भी पहुंचाया। बड़ी चालाकी से तुमने मेरे हाथों स्वामी जगदीश पगला बाबा और सीएम को मरवाया, मगर कौशल्या माँ जी की हत्या के साथ ही मेरी समझ में आ गया कि ये सब तेरा सेटअप था, क्योंकि सिर्फ तुझे पता था कि मैं कौशल्या माँ को अपहरण करके अपहरण के बाद कहाँ ले जाने वाला था। तूने ही रजनी को वहाँ बुलवाया था ताकि वह कौशल्या जी की लाश के साथ वहाँ मुझे देखे। तू जानता था कि डोगा के हाथों कौशल्या जी की हत्या के साथ ही पूरे मुंबई में डोगा के विरुद्ध विद्रोह की आग लग जाएगी, जो डोगा को जला डालेगी। तेरी आखिरी सांस निकलने से पहले मैं तुझे इस कहानी में अपना रोल ज़रूर बताऊंगा डोगा। फ्री स्टाइल फाइट्स का बिजनेस पैसों का एक अथाह समुद्र है। बचपन से इन फाइट्स का शौक था मुझे। लायन डेन जैसे ही एक फाइट स्कूल से फाइट सीखी थी मैंने, लेकिन किस्मत ने मुझे चंद हज़ार रुपये महीना कमाने वाला एक मामूली सा इंस्पेक्टर बना दिया। एक दिन ऐसी ही एक फाइट क्लब में हो रही खूनी फाइट्स की खबर मुझे मिली। मैं उस फाइट क्लब को बंद करवाने पहुंचा, पर क्लब के मालिक ने क्लब को बंद न करवाने की एवज में मुझे अपना पार्टनर बना लिया। लेकिन जल्दी उसे मारकर मैं क्लब का मालिक बन गया, मतलब कि बुल फाइटर। बिजनेस जोर पकड़ने लगा, पर एक जैसी चीज़ पाकर लोग बोर होने लगे। तब मेरी मुलाकात हुई स्वामी जगदीश से। उसके विदेशी कॉन्टैक्ट्स ने बिजनेस में नई जान डाल दी, लेकिन विदेशी फाइटर्स के खिलाफ लड़ने के लिए चाहिए थे उनकी ही तरह दमखम वाले फाइटर्स। ऐसे फाइटर्स का जुगाड़ करने के लिए स्वामी जगदीश ने मिलवाया पगला बाबा से। पगला बाबा से पागलों को लेना सस्ता सौदा था। सारा सेटअप सही चलता रहा। क्लब्स की संख्या भी बढ़ने लगी। इन क्लब्स को सरकारी संरक्षण की भी ज़रूरत थी। तब मदद ली गई सीएम कुंदरे की, जिसकी एवज में उसका मुंह भी पैसों से भरना पड़ा। अब इस किलिंग एम्पायर में तीन सफ़ेद पोश लोग और शामिल हो गए थे। फाइट क्लब की आड़ में हम अपने दुश्मनों को फाइट में उतार कर उनका भी सफाया करते थे। फाइट क्लब के बिजनेस में और भी महारथी शामिल थे, जैसे लल्लन, पर मेरे कारण उसका धंधा मंदा होने लगा। लेकिन जब तूने उसका क्लब तबाह कर दिया तो मजबूरन उसे मुझसे हाथ मिलाना पड़ा, लेकिन बस दिखावे के लिए। उसका असली मकसद मेरे एम्पायर को टेक ओवर करना था। तब अचानक ही लॉयन डेन को बंद कराने का मुद्दा तूल पकड़ने लगा। लॉयन डेन के गुरु धनिया ने फाइट क्लब्स के विरुद्ध मोर्चा खोल दिया था। मुझे एक तीर से दो शिकार करने का मौका मिल गया। मैंने गुरु धनिया के साथ मिलकर प्लान बनाया।
मेरे कहने पर धनिया ब्लैक टर्मिनेटर बनकर लल्लन से टकराया जो उसे मेरे पास ले आया। लल्लन को गद्दार दिखाकर और धनिया को फाइट के दौरान मारने का प्लान था मेरा। लखन को मुझ पर शक होने लगा था। उसे भी रेड के दौरान मारना था मुझे, लेकिन तूने वहाँ का सब गड़बड़ कर दिया। उधर पगला बाबा जगदीश और सीएम ने अपना अपना हिस्सा बढ़ाने के लिए मुझे ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। तब मैंने इन सबको एक एक करके तेरे हाथों मरवाने का फैसला किया, ताकि किसी को मुझ पर शक ना हो। सीएम मेरा राज जान गया था कि मैं ही बुल फाइटर भी हूँ। राज को राज रखने की एवज़ में उसने मुझे कौशल्या माँ को मारने को कहा। मैंने उसे भी तेरे हाथों मरवा दिया। लखन पर गोली भी तेरी गोली से बचते हुए मैंने ही चलाई और तू अपने आप को कोसता रहा। तुझे पूरा रावण बनाने के लिए कौशल्या माँ का मरना ज़रूरी था। गटर में उन्हें भी गोली मैंने ही मारी थी। तू एक कमीना इंसान है राम। तूने एक माँ की ममता को कलंकित कर दिया। लक्ष्मण जैसे भाई के विश्वास के परखच्चे उड़ा दिए। रावण मैं नहीं, तू है। हा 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 सच है डोगा कि रावण तू नहीं, मैं हूँ। लेकिन तूने ये सच्चाई जानने में देर कर दी डोगा, और तेरे साथ ही ये सच्चाई हमेशा के लिए दफन हो जाएगी। अनुभव, मेरे भाई, तू ठीक हो जाएगा। ये ये तो रॉकी है। सही पहचाना डोगा, ये रॉकी ही है। पगला बाबा की दवाइयों ने रॉकी को और खूंखार बना दिया है, जिसका मकसद केवल अपने प्रतिद्वंदी का अंत है। अब अगर तू इस जुनूनी पागल के हाथों बच गया तो ये तेरी खुशकिस्मती होगी। ये होशो हवास में नहीं लग रहा। ये तब तक लड़ता रहेगा जब तक हम दोनों में से किसी एक की लाश नहीं गिर जाती। थोड़। लेकिन वादा रहा, तेरी लाश गिरने से पहले मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। मुकाबले को थोड़ा रोमांचक बनाया जाए तो कैसा रहेगा डोगा? इस कटीले पिंजरे में लड़ने में मज़ा आएगा तुझे। मैं इस पर जानलेवा हमला नहीं कर सकता और इस बंद पिंजरे में मैं कुछ कर भी नहीं पा रहा हूँ और बाहर ये मुझे निकलने नहीं दे रहा। जोश और जुनून रॉकी में कूट कूट कर भरा हुआ था। फाड़। बाकी कसर पगला बाबा की दवाइयों ने पूरी कर दी है। खच। तेरे बारे में मशहूर है डोगा कि तू चीखता नहीं, रॉकी भी नहीं चीखता था। तेरी ही तरह यह भी अपनी चीखों को गले में ही घोट देता था। अपनी उसी जिद की वजह से आज ये पागल हो गया। आज इसकी जगह तू है डोगा। आज या तो तू चीखेगा या फिर अपनी चीखों को अपनी मौत के साथ ही गले में दफन कर देगा। देखना यह है कि पहले तेरे मुंह से चीख निकलती है या तेरे शरीर से जान। अगर जिंदा बच भी गया तो रॉकी की तरह भी, रॉकी की तरह ही मेरे फाइट क्लब में पागल फाइटर बनकर लड़ेगा। हा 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 चीख डोगा चीख। हा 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 चीख। शायद यही रास्ता है रॉकी को होश में लाने का। नहीं नहीं चीख सकता मैं, क्योंकि अगर मैं चीखा तो न जाने कितने अनुभव मारे जाएंगे और न जाने कितने रॉकी पैदा करेंगे तुम जैसे लोग। और अगर ऐसा हो गया तो ये कई अनुभवों और रॉकियों की हार होगी। कल फिर कोई अनुभव हॉस्पिटल में दम तोड़ेगा, कल फिर कोई रॉकी सदमे से पागल होगा। ऐसा नहीं होने देना मुझे, इसलिए नहीं चीखूंगा मैं। उह, नहीं चीख सकता। उह, कोई अनु।
अनुभव अनुभव नहीं डोगा, चीख निकलनी चाहिए मुंह से, चीख। नहीं नहीं, चीख, अनुभव अनुभव, चीख, दर्द सहना होगा, चीख रॉकी, चीख। नहीं चीख सकता मैं, मेरा भाई बीमार है, उसके लिए इलाज के लिए पैसा चाहिए। चीख दिया तो पैसा नहीं मिलेगा, अनुभव ठीक होगा। या धम कड़ाक। रुक क्यों गया रॉकी? मार उसे, kill him, kill him you bastard. तू बचेगा नहीं डोगा, यही मरेगा तू, मार से नहीं तो गोली। चिंग चिंग आ। माँ आ, तो तुम जिंदा? हाँ, तेरे नापाक इरादे पूरी तरह कामयाब नहीं हो पाए। काश लखन की बातों को माना होता, मैंने तो आज ये सब न देखना पड़ता। मैंने उसकी बातों पर विश्वास नहीं किया, फिर भी उसने मुझे सीएम की सभा में बुलेट प्रूफ जैकेट बनाकर ही भेजा। मुझे तो सुरक्षित कर दिया था उसने, पर तेरी घिनौनी चाल का खुद शिकार हो गया। गटर में मुझ पर गोली चलने से पहले तब मैं अंधविश्वास में जीती रही, पर मैं गोली चलने के बाद लखन की एक एक बात ध्यान आती गई, पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। मुझे माफ़ कर दे डोगा, असली रावण को पहचान न सकी मैं, रावण को ही राम समझती रही, पर भगवान ने मुझे इसलिए ज़िंदा छोड़ दिया था कि मैं दुनिया को बता सकूं कि डोगा रावण नहीं है। केवल राम नाम रख देने से कोई राम नहीं बन जाता। इंसान के सच्चे आदर्श और कर्म ही उसे राम बनाते हैं। रावण मेरा बेटा राम था क्योंकि उसके कर्म रावण जैसे थे। ओह रॉकी, welcome back, good. अब धनिया चाचा की ओलंपिक में नामो निशान की चिंता, नॉमिनेशन की चिंता खत्म हो जाएगी। पर आपको क्या हो गया सूरज भैया, किसी से झगड़ा? अरे नहीं यार, वही लॉयन डेन को बंद कराने वाले दोबारा हंगामा करने आए थे। काफ़ी दिन हुए थे बॉक्सिंग प्रैक्टिस किए हुए, एक को पंचिंग बैग समझ कर जड़ जड़ दिया, बस उन्होंने भी मुझे पंचिंग बैग बनाकर प्रैक्टिस शुरू कर दी। हाँ हाँ हाँ, आप भी ना भैया, क्या ज़रूरत थी आपको बॉक्सिंग ही, आपको बॉक्सिंग ही सीखनी है तो आपको बॉक्सिंग मैं सिखाऊंगा। हाँ हाँ ज़रूर। जल्दी से ठीक हो जाओ, लॉयन डेन को तुम्हारी ज़रूरत है। ज़रूरत तो पूरी मुंबई को है। राम का नाम लिए घूमते रावणों के अंत के लिए पूरी मुंबई को ज़रूरत है एक रावण डोगा की, क्योंकि रावण को, रावणों को अगर ख़त्म करना है तो खुद भी रावण बनना होगा, वरना आज के समय में राम के हाथों रावण का नहीं, रावण के हाथों राम का अंत होता रहेगा। हाँ, रावण का ज्ञान ज़रूरी है, उसके पाप कर्म नहीं, क्योंकि पाप का अंत निश्चित है। खुद श्री राम ने लक्ष्मण से कहा था कि रावण ज्ञानी है, नतमस्तक होकर उससे ज्ञान लो। हाँ, मैंने रावण की एक सीख सदा के लिए अपने अंदर सजो ली है कि शुभ काम में देरी नहीं, Shubhasya Sheeghram. कर्मों की भी जुमा होती है, कर्मी ना बोले, कर्म सत्य खुद बयान कर देते हैं, चाहे देर से ही सही। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं डोगा सीरीज़ के अगले कॉमिक विशेषांक रात का भक्षक में। मुंबई की रातें उसके खौफ से और काली हो गई थी। उसने जिसकी सुपारी ले ली उसे यमराज भी जीवन दान नहीं दे सकता था। आज उसने लिए हल्दी चाचा की सुपारी। क्या रात का रक्षक डोगा रोक सकेगा उस जलजले को जो कहलाता है रात का भक्षक?
तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं रात का भक्षक में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।